Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth Saga 23rd of Feb 2024 इस वीक का लास्ट ट्रेडिंग सेशन फ्राइडे का दिन। और गिफ्ट निफ्टी ट्रेड कर रहा है 45 पॉइंट्स प्लस। बात करो एशियन मार्केट्स की तो एशियन मार्केट्स में भी आपको मिक्स क्यूज दिखाई पड़ रहे हैं विद पॉजिटिव बायस। कल के दिन यूएस मार्केट्स पर ऑन फायर, डाउ जोन्स अभी भी 34-35 पॉइंट्स पॉजिटिव शो कर रहा है। कल के दिन दोस्तों एनवीडिया के रिजल्ट बड़ा आउटस्टैंडिंग आया, जिसके चलते यूएस मार्केट्स में काफ़ी तेजी थी, आईटी सेक्टर के stocks में काफ़ी तेजी थी। तो आज के दिन आईटी सेक्टर के पैक में आपकी स्पेसिफिक नज़र होनी चाहिए। कल के दिन के बारे में बात करें तो निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक में एक शार्प रिकवरी दिखाई पड़ी थी during the last one and half hours, और जिसकी वजह से जितनी भी फॉल थी निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक में वो सारी की सारी रिकवर होती हुई दिखाई पड़ी लास्ट के करीब डेढ़ दो घंटे के अंदर। नीडलेस टू से मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स में बाइंग लगातार चालू है। दोस्तों एबीबी के बारे में आपको हमने कल भी बताया था मॉर्निंग अपडेट में, परसों Evening Wrap में बताया था, और अल्टीमेटली क्या हुआ है, ABB is up almost nine percent। और एबीबी को लेकर के मैं अभी भी पॉजिटिव हूँ। By the way let me tell you, थोड़ा सा रिट्रेस भले कर जाए, but I am very positive and very aggressive as far as the ABB and Siemens you know work, Siemens progress, Siemens growth story is concern. Hindustan Copper was up seven percent. Vodafone Idea में दोस्तों गुड न्यूज़ है, आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा Cummins was up six percent. Top losers के बारे में बात करें, IndusInd Bank was down one and half percent, I O C was down one and half percent, H D F C Bank you know थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग वहाँ पर भी दिखाई पड़ी, कोटक महिंद्रा बैंक में भी थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी, क्योंकि पिछले दो तीन दिनों से थोड़े से पॉजिटिव थे। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से जो, जो चार्ट्स हैं, जो डायरेक्शन है, वो H D F C bank और कोटक महिंद्रा बैंक जितने भी प्राइवेट सेक्टर बैंक के वो पॉजिटिव ऑलरेडी हो चुकी है। सो ये सब जितने भी गिरावट है ये सारे के सारे रिटेलर्स को पैनिक करके उनसे सेल करवाने का तरीका है। Otherwise you know they are being accumulated heavily by the institutions. Anyway दोस्तों बात करें हम लोग कमोडिटी सेक्शन की। सो दोस्तों कमोडिटी सेक्शन में जैसा कि आप देख पा रहे हैं माइनर सी प्रॉफिट बुकिंग चल रही है हर जगह, फिर चाहे वो क्रूड हो, नेचुरल गैस हो। कल के दिन कमोडिटी सेक्शन में आपको प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी। बात करें करेंसी सेक्शन की, so Indian rupee was looking strong against all the currencies, फिर चाहे वो डॉलर हो, यूरो हो, या फिर ग्रेट ब्रिटेन पाउंड, या फिर Japanese yen. Indian rupee was looking stronger yesterday. And I want to highlight one more thing here. दोस्तों अगर आप देखें तो इंडियन रूपी जो कि 83 के ऊपर चला गया था, अभी you know 83 के नीचे आ गया है, that means Indian rupee has become stronger. लेकिन दोस्तों ये सारी की सारी जो स्ट्रेंथ है, ये सारी की सारी स्ट्रेंथ इज़ इज़ नोशनल, क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज का जो रियल वैल्यू है, the value is discovered in the open market in global markets. Anyway दोस्तों बात करते हैं हम लोग निफ्टी फिफ्टी की। सो निफ्टी फिफ्टी में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 163 पॉइंट्स की तेज़ी थी, क्लोजिंग हुई 22,218 पे।
निगेटिव से पॉजिटिव में आ गया और उसके बाद 163 पॉइंट्स पॉजिटिव क्लोज हुआ है। ऊपर के लेवल पर दोस्तों जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था वो ऑलरेडी ब्रीच हो चुका है, तो नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस आ रहा है वो है 22,350। तो यहाँ से सीधे सीधे डेढ़ सौ पॉइंट की अपसाइड की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी चाहिए। नीचे के लेवल पर 22,000 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जिसके ब्रीच करते ही डेढ़ सौ पॉइंट मिलेंगे। चांसेस इसके ब्रीच करने के कम है, अपसाइड की पॉसिबिलिटी ज़्यादा। निफ्टी बैंक में कल के दिन 100 पॉइंट्स की गिरावट थी और क्लोजिंग हुई एग्जैक्टली 100 पॉइंट्स की गिरावट। दोस्तों निफ्टी फिफ्टी में क्या है, एक सौ तिरालीस पॉइंट डाउन था परसों के दिन, कल के दिन डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर। सो अल्टीमेटली क्या है, एक रेंज में ट्रेड कर रहे हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, और प्रीमियम्स को बढ़ा के रख रहे हैं, जिससे कि रिटेलर्स को समझ नहीं आ रहा करना क्या है। रिटेलर्स को प्रिसाइज एंट्री का मौका मिलता नहीं है, उनकी इतनी प्रैक्टिस है नहीं। तो अगर आपकी प्रैक्टिस सही है तो फिर मार्केट तो आपको डेली मौका दे रही है, लेकिन अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं है, अगर आपको स्किल्स नहीं आते हैं तो फिर वो तो भाई इंप्रूव करना पड़ेगा ना। निफ्टी बैंक के बारे में बात करें तो नीचे के लेवल पे forty six eight hundred important support है, ब्रीच करेगा ओहो हो हो साढ़े तीन सौ पॉइंट मिलेंगे। ऊपर के लेवल पे forty seven one fifty important resistance है, जिसको ब्रीच करते ही ढाई सौ पॉइंट मिलेंगे। So these are the important levels, pivot points जिस पे कि आपकी नज़रें होनी चाहिए। कल के दिन फिर से एफ आई एस ने सेलिंग करी one four one zero crore worth of stocks की। डी I S की तरफ से बाइंग थी eighteen hundred twenty four crore worth of stocks की। जो स्टॉक बैन में है दोस्तों उसमें अब यार कल ही सेल निकला था, आज फिर से आ गया यार, मतलब एक दिन निकलता है अगले दिन फिर से बैन पीरियड में आ जाता है। So this is the kind of condition जिस जो कि you know हो रखी है। Ashok Leyland A B F R L आज ऐड हुए हैं और you know ये सारे के सारे वो stocks हैं जिनमें ना तो आप फ्रेश ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं और ना ही fresh option writing. Good results के बारे में बात करें, कल के दिन जना स्मॉल फाइनेंस बैंक के रिजल्ट्स थे, results were decent, profit was up almost fourteen percent और मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, बट ठीक है, ओके, इससे ज़्यादा एक्सपेक्टेड भी नहीं है उससे। फंड रेजिंग दोस्तों न्यूज़ है टेक्स मैको रेल में, तो you can keep an eye on Texmaco Rail. Rights issue की न्यूज़ है वोडाफोन आइडिया में, जिसके तहत राइट्स इशू करके वो फंड रेस करेंगे। Board meeting twenty seventh of Feb को है। I R C T C ने दोस्तों टाई अप कर लिया। इसके बारे में हम लोग काफ़ी दिनों से डिस्कस कर रहे थे ना कि जोमेटो के साथ टाई अप कर सकते हैं या फिर किसी ऑनलाइन फूड एग्रीगेटर के साथ टाई अप कर सकते हैं। तो उन्होंने फिलहाल स्विगी के साथ टाई अप करा है, जिसके तहत ई केटरिंग की फैसिलिटी, मतलब आप करिए, आप ऑन द गो अपना फूड ऑर्डर करिए और आपको चार स्टेशंस में व्यवस्थाएं मिलेगी इंक्लूडिंग बेंगलुरु। तो बहुत ही ज़बरदस्त बात है भाई, you know good thing. इससे इससे क्या है, थोड़ा सा रेवेन्यू पोटेंशियल बढ़ेगा और ऑर्डर्स आएंगे, और ऑर्डर्स आएगा तो और बुकिंग इनके जो कमीशंस हैं वो इम्प्रूव होंगे। So that's good. P V R का दोस्तों आज सिनेमा डे है, अगर आपको पता नहीं है तो आपको बता देना चाहते हैं आज का दिन पी वी आर में कोई भी टिकट सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिलेगा। तो इन केस अगर खाली है तो why not go ahead and use it. इसके अलावा तो you can of course दोस्तों पी वी आर की जो मेन कमाई है वो टिकट बेचने से थोड़ी नहीं है। पी वी आर की मेन कमाई तो पॉपकॉर्न और सॉफ्ट ड्रिंक्स है। जो पॉपकॉर्न जिसकी कीमत पाँच रुपये होती है वो आपको वहाँ पे दो सौ रुपये का दिया जाता है। तो मेन जो कमाई है वो पॉपकॉर्न और सॉफ्ट ड्रिंक में है।
एनीवे दोस्तों बात करें जुआरी इंडस्ट्रीज़, तो जुआरी इंडस्ट्रीज़ ने eighty four, eighty three point four five crore का एक लैंड पार्सल सेल किया है। जब कभी भी कोई लैंड पार्सल सेल किया जाता है, सो दोस्तों आपको मालूम नहीं है, आपको, आपको बता देना चाहते हैं, जब कभी भी लैंड बैलेंस शीट पे रखा जाता है, सो बैलेंस शीट पे जो लैंड होता है उसकी कीमत बढ़ती नहीं है, जबकि on you know on real terms the, the value of the land keeps increasing every day, every single day. लेकिन अगर आपने मान लो पाँच से पच्चीस साल पहले कोई लैंड लिया था, से सपोज पचास लाख का, तो उसकी पचास लाख ही वैल्यू रहेगी आज की तारीख में भी। जब आप सेल करेंगे तो उसकी वैल्यू होगी फाइव हंड्रेड करोड़। तो यू नो मेरी बात समझ आ रही है? तो ये जो रियलाइज़ होता है प्रॉफिट, अब आपको क्या लगता है ये जो 83 करोड़ का इन्होंने लैंड सेल किया है, मुश्किल से इन्होंने एक लाख रुपए खरीदा होगा। So this is the revenue potential which land offers to the companies. तो यू नो एनीवे, तो फिलहाल दोस्तों एक पॉजिटिव न्यूज़ है। सालासार में दोस्तों पॉजिटिव न्यूज़ है कि उन्होंने जॉइंट वेंचर किया है with R V N L for transmission lines. एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है मेरे हिसाब से। यू नो सालासार में पॉजिटिव मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा। काफ़ी सारी गालियाँ भी पड़ रही हैं स्टॉक को, लेकिन ठीक है, पेनी स्टॉक की तो गालियाँ पड़ती ही पड़ती हैं। एनीवे बजाज ऑटो के बारे में बात करें दोस्तों, तो बजाज ऑटो ने किया है 46 करोड़ का इन्वेस्टमेंट फॉर ई बाइक्स। अब दोस्तों ई बाइक्स आपको नाम है ना, यूलू बाइक है, यूलू आपने मेट्रोज वगैरह में देखा होगा, साइड में खड़ी रहती हैं। तो ये यूलू बाइक्स में 46 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, एक बहुत ही ज़बरदस्त इनिशिएटिव है। और वैसे ई बाइक्स, ई मोटर बाइक्स में बजाज ऑटो थोड़ा सा पिछड़ रहा था, लेकिन उन्होंने अब धीरे धीरे समझ में आ गया कि ई बाइक्स से फोकस करना हमें शुरू कर देना चाहिए। दिलीप बिल्डकॉन को 270 करोड़ का ऑर्डर मिला है, दो I P Os चल रहे हैं इस समय। यूनिपर होटल सिर्फ 23% सब्सक्राइब हुआ है दूसरे दिन में। जीपीटी हेल्थ केयर मुझे लगा चैट जीपीटी से कुछ लेना देना है इसका, लेकिन जीपीटी हेल्थ केयर का 37% डे वन में सब्सक्रिप्शन हुआ, तो बहुत ही पुअर सब्सक्रिप्शन चल रहा है, इनसे कोई उम्मीद भी रखने की ज़रूरत नहीं है। डी लिस्टिंग आईसेक की दोस्तों, डी डी लिस्टिंग की न्यूज़ फिर से मार्केट में आ रही है। ऑल्दो इसने काफ़ी दिनों पहले कहा था कि हम डी लिस्ट करेंगे, उस समय स्टॉक का प्राइस चल रहा था साढ़े छः सौ, और तब भी ये डिस्कस किया किया गया था आपके साथ कि स्टॉक में हैवी पोटेंशियल है, और अब देखिए दोस्तों स्टॉक कहाँ पहुँच गया। एनीवे दोस्तों बात करें fifty percent anchor lock in period की, तो fifty percent anchor lock in period over हो गया है आईराडा में, जिसके तहत कुछ वॉल्यूम दिखाई पड़ सकते हैं, कुछ वॉलेटिलिटी दिखाई पड़ सकती है, कुछ बाइंग इंटरेस्ट दिखाई पड़ सकता है, कुछ सेलिंग इंटरेस्ट भी दिखाई पड़ सकता है। Keep an eye on IREDA, keep an eye on ISEC. अगर डीलिस्ट होता है तो भी अच्छी बात है, डीलिस्ट नहीं होता है तो और भी अच्छी बात है। गुड रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो टेलीग्राम चैनल पहली चीज़ तो आपने अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको रेलेवेंट अपडेट्स मिलेंगे, एक्शनेबल अपडेट्स मिलेंगे, एक्शनेबल इन्फॉर्मेशन मिलेगी।
ठीक है, जो हम ट्रेड्स लेते हैं वो भी हम शेयर करते हैं ताकि आप सीखें। आ, इसके अलावा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में दोस्तों Jana small finance bank, Jana small finance bank में रिजल्ट्स ठीक ठाक आए हैं, मतलब I will not से कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, लेकिन आज के दिन दो रिजल्ट्स आने हैं। वन is rain industry, जिस प्रकार से स्टॉक रिएक्ट कर रहा है, अच्छे रिजल्ट्स की expectation and second one is Sanofi, long term का बेहतरीन फार्मास्यूटिकल स्टॉक। सो इन दोनों stocks पर नजर रखिए। इसके अलावा you can keep an eye on oil and fact, जिन्होंने ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन अमोनिया को बनाने के लिए पैक किया है। टाटा एलेक्सी पे नज़र रख सकते हैं, जो कि फाइव जी के ऑटोमेशन और सेफ्टी के लिए काम कर रहा है। You can keep an keep an eye on P V R. I T stocks पर नज़र रखें। Apart from that if you want to join our private group, link description में है, make use of that. Thank you so very much, bye bye.